प्रकरण पंद्रह, स्वामी विवेकानंद, प्रेम के अद्वितीय संदेशवाहक। मेले में भारी भीड़ थी। सभी अपनी अपनी पसंद की चीज़ें खरीद रहे थे। खिलौनों की दुकान पर भारी भीड़ थी। बच्चे खिलौनों के लिए पागल हो रहे थे, लेकिन आठ वर्षीय नरेंद्र ने खिलौना नहीं, एक शिवलिंग खरीदा। उसके पास सिर्फ दो रुपये थे। अब केवल एक चवन्नी बची थी। तभी एक लड़का रोता हुआ मिला। नरेंद्र ने उसे पूछा, क्यों रो रहा है? मेरे पास एक चवन्नी थी, कहीं गिर गई। अब मेरी माँ मुझे बहुत पीटेगी। कोई बात नहीं, यह लो चवन्नी। नरेंद्र ने उसे चवन्नी दे दी और आगे बढ़ गया। अभी नरेंद्र कुछ दूर ही गया था कि सामने से एक मोटर आती दिखी। एक बच्चा उस मोटर से बिल्कुल बेखबर चला जा रहा था। नरेंद्र ने झपट कर उस बालक को खींच लिया। एक पल की देर होती तो वह बालक मोटर के नीचे आ जाता। इस झपटने की क्रिया में नरेंद्र के हाथ से शिवलिंग छूटकर गिर गया और टूट गया। किसी ने कहा, बेचारे का नुकसान हो गया। नरेंद्र ने कहा, इससे क्या, इस बालक की जान बचाना मेरा पहला कर्तव्य था। नरेंद्र में बचपन से ही दूसरों की मदद करने और दुखियों की सहायता करने की भावना थी। नरेंद्र को प्राचीन धर्म ग्रंथों की कहानियाँ और बातें सुनना बहुत अच्छा लगता। कलकत्ता से एंट्रेंस की परीक्षा पास करने के बाद नरेंद्र ने प्रेसिडेंसी कॉलेज में नाम लिखाया। भारतीय धर्म और दर्शन के प्रति नरेंद्र का बहुत झुकाव था। वह अक्सर ही लोगों से धर्म और ईश्वर के संबंध में चर्चा करते। इसी दौरान एक दिन आपकी मुलाकात स्वामी रामकृष्ण परमहंस से हो गई। वह नरेंद्र से मिलकर बहुत प्रसन्न हुए और उन्हें दक्षिणेश्वर के मंदिर में बुलाया। इसके बाद से वह रोज ही उनसे मिलते। बीए पास करने के बाद नरेंद्र ने वकालत पढ़ी। इसी बीच पिताजी का देहांत हो गया। परिवार का पूरा भार नरेंद्र पर आ गया। लेकिन नरेंद्र की इच्छा थी संन्यास लेने की। वह एक दिन रामकृष्ण परमहंस से बोले, मैं तपस्या करना चाहता हूँ, ईश्वर के दर्शन करना चाहता हूँ। स्वामी परमहंस ने कहा, यह स्वार्थ भरा विचार छोड़ दो, अपनी मुक्ति की चिंता मत करो। इस संसार में लाखों दुखी है, उनका दुख कम करो, उन्हें मुक्ति देने की बात सोचो। समाज भटका हुआ है, उसके सामने उलझनों के पहाड़ है। पहले समाज को सही रास्ता दिखाओ। आज जितने मत है उतने पंथ है। तुम उन सबकी सच्चाई बताओ और उस मार्ग पर चलने के लिए लोगों से कहो। लोक कल्याण से बढ़कर दुनिया में कुछ नहीं है। नरेंद्र पर रामकृष्ण परमहंस के विचारों का गहरा प्रभाव पड़ा। उन्होंने परमहंस जी से संन्यास की दीक्षा ली और तब उनका नाम पड़ा विवेकानंद। परमहंस जी ने कहा, दुख में फंसे मनुष्य को मुक्त करना और मनुष्य जाति की सेवा ही संन्यासी का सच्चा धर्म है। इन्हीं दिनों की एक घटना है। विवेकानंद कहीं जा रहे थे।
उन्होंने देखा कि सड़क के किनारे पेड़ की छाया में एक आदमी बैठा चिलम से तमाकू पी रहा है। वह जितनी तन्मयता से तमाकू पी रहा था, उसे देखकर विवेकानंद का मन प्रसन्न हो गया। वह भी तमाकू पीने के लिए उसके पास बैठ गए। उस आदमी ने चिलम उनके आगे कर दी और बोला, स्वामी जी, मैं अछूत हूँ। चिलम पकड़ने के लिए स्वामी विवेकानंद का बढ़ा हुआ हाथ रुक गया। वह उठे और आगे चल दिए। अभी कुछ ही कदम चले होंगे कि उनके मन ने कहा, विवेकानंद, तुम तो संन्यासी हो गए हो। तुम्हारे मन में जाति भेद का विचार क्यों? दुनिया में सब इंसान एक से ही है। क्या ऊंचा और क्या नीचा, क्या गरीब अमीर, सब उसी ईश्वर के बनाए हैं। तुम्हारे मन में यह गलत विचार क्यों आया? यह सोचते ही विवेकानंद लौट पड़े। उस व्यक्ति से चिलम ली और खूब जमकर तमाकू पी। उन्होंने तमाकू का धुआं ऐसे फेंका जैसे अपने मन का सारा मैल धुआं बनकर फूंक दिया हो। स्वामी रामकृष्ण परमहंस के देहावसान के बाद स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण संघ की स्थापना की। इसके बाद आपने देश भ्रमण किया। इस दौरान आपने भारतीय जनता और समाज की समस्याओं को निकट से देखा, परखा। लोगों की गरीबी, सामाजिक कष्टों और अज्ञानता को देखकर विवेकानंद दुखी हो उठे। वह कन्याकुमारी पहुँचे और वहाँ साधना में लीन हो गए। इसी समय आपको सच्चा ज्ञान प्राप्त हुआ। एक बार फिर स्वामी विवेकानंद भारतीय जनता का दुख दूर करने के लिए प्रयत्नशील हो गए। शिकागो में इसी समय सर्वधर्म सम्मेलन हुआ। वहाँ आपने भारतीय धर्म, संस्कृति तथा समाज के बारे में ऐसा अभूतपूर्व भाषण दिया कि लोग चकित रह गए। फिर तो विदेश यात्रा का जो सिलसिला शुरू हुआ तो वह कई वर्ष तक चला। स्वदेश लौटकर भी अपनी अंतिम सांस तक देश की जनता के कल्याण के लिए ही प्रयत्नशील रहे। स्वामी विवेकानंद का विचार था, देश के शिक्षित मध्यम वर्ग का समाज अभी तक जागृत नहीं है। जब तक वह जागृत नहीं होगा तब तक देश का कल्याण नहीं होगा। देश का भविष्य देश के मजदूरों और किसानों के हाथों में है। समाज में फैले धार्मिक अंधविश्वास को दूर करने के लिए उन्होंने कहा था, मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु अंधविश्वास है। ईश्वर सब जगह है, वह एक है। वह हिंदुओं का ब्रह्म है, मुसलमानों का अल्लाह, पारसियों का यहुरमज्ज, यहूदियों का यहोवा और ईसाइयों का पिता है। अंतर केवल हमारी पुकार में है। विवेकानंद सच्चे मानव प्रेम में विश्वास करते थे। हमारे समाज में दो तरह के लोग हैं। एक वे जो ढोंगी है, तिलक लगाते हैं और धर्म के नाम पर लोगों को धोखा देते हैं, लटते हैं। दूसरे वे हैं जो ईश्वर की बनाई हुई हर चीज़ से प्रेम करते हैं। इसीलिए सच्चा धर्म तो यही है कि सबसे प्रेम करो।